का सखनदियों में यमना नधी जो यह उत्राखंड कर यमनोत्रिय हमानी से निकलकार उत्तरखंड से बैते हुए इलावाद में गंगा नधी में मिल जाती है यमना नधी की प्रमुक्त साहक नधी में जद्रों में चम्बल र बैतवा एंडिवा यह मंद्धय प्रदेश से बैते हैं है उसलीं राज़स्थान से होती उस्थाइश उत्त में आ hadde seasil बेतला यही मादप्रदेर से बैती हुई और यमनानदी में आके मिल जाती ही कैन यह तीन प्रमुक्त साइक नदिया हैं यमनानदी की यमना गांगा ब्रह्मपुत्र नदी राक चीन में राकस जील से निकलती है और चीन में इसे सांगो के नाम से जाना जाता है और जब यह भारत में और आचर प्रदेश में भारत में प्रिवेश करती तब इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है और जब आगे आगे गंगा से मिल जाती है तब इसका नाम पदम मेँ हो जाता है और रिश्च्र पहले इस ब्रह्मपुतर को बंगला डेस में जमुना के नाम से जाना जाता है ये नदिया जब आगे जाके बंगाल की खारी में गिरती है तो अपने मुहाने पे जहां ये अपना पानी जो है बंगाल की खारी में गिराती है वहां पे ये डेल्टा बनाती है अपने मुहाने पे और ये संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है संसार का सबसे बड़ा डेल्टा सुन्दर वन डेल्टा के नाम से इसे जाना जाता है कि इसमें टाइगर रिजार्ब कि संचुरी इस तरह के इसे कंजर्वेटिव कंजर्वेशन किया गया है इस डेल्टा को कि आगे देखते हैं इसी यम्ना नदी के किनारे भारत की राजधानी अर्था दिल्ली इस्तिते और एक प्रिसिद्ध इस्थान है जो इसके किनारे इस्तिते वो है आगरा और फिर यह अलहावाद जहां यह आपस में मिल जाती है और इसे शंगम कहा जाता है शंगम इसे इसे शंगम कहा जाता है अब इलहावाद का नाम बदल कर प्रियागराज कर दिया गया है तो प्रियागराज कह सकते हैं इलहावाद कुछ भी कहिए शंगम माना जाता है कि यहां तीन नंदिया मिलती है एक सरस्टी भी नंदी मिलती है और जो भूमिगत मानी जाती है शंगम बहुत ही पवित्र माना जाता है हिंदु धर्व में हुआ है कि संगम पर भारत में आयोजीत होता है कि होने वाला कुम्भ मेला जो बारा वर्ष में एक बार वर्ष में एक बार होता है यह भारत में चार जगाय लगता है हरेद्वार जो उत्राखंड में है और यह गंगा नंदी के किनारे यहां फिर यह उत्तर प्रदेश में प्रियागराज या इलहावाद में संगम पर और उज्जेन में सिफ्रा नदी के किनारे और नासिक नाशिक उडिशा उडिशा में गोदावरी नदी के तट पर शंगम कुंब मेला का आयोजन होता है या बारा वर्ष में एक वार होता है